अभी मैंने जो लाइव मॉनिटरिंग की वीडियोस बनाई कि कैसे आप लाइव मॉनिटर कर सकते हैं, उसमें एको डाल सकते हैं बैंड ऐप का यूज़ करके, तो उस पर मैंने क्या ऐसा किया था कि मेरी आवाज़ में latency नहीं आ रही थी। मतलब जब मैं बोल रहा था तो आवाज़ तुरंत प्ले हो रही थी, बीच में कुछ गैप नहीं आ रहा था। असल में जो मैंने स्मार्टफोन यूज़ किया था सारा कमाल उसी का है, क्योंकि उस स्मार्टफोन के अंदर स्नैपड्रैगन 450 का प्रोसेसर लगा हुआ। अब देखें स्नैपड्रैगन के कितने ही पुराने प्रोसेसर्स, मैंने अपने एक्सपीरियंस से देखा है कि स्नैपड्रैगन के प्रोसेसर्स के अंदर जो ऑडियो प्रोसेसिंग यूनिट है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे से काम करती है, जिसकी वजह से मॉनिटरिंग में latency बहुत ज़्यादा कम आप गेन कर सकते हैं। ये क्वालिटी दूसरे प्रोसेसर्स में जैसे कि एक्सिनोस के मॉडल में भी आपको मिल जाएगी, जो कि सैमसंग का अपना प्रोसेसर है। लेकिन मीडियाटेक के प्रोसेसर के अंदर इतना अच्छा ऑडियो प्रोसेसर नहीं होता कि आप लाइव मॉनिटर कर पाएँ और latency ना आए। तो अभी जो मैं फ़ोन यूज़ कर रहा हूँ रेडमी 10 प्राइम, उसके अंदर भी मीडियाटेक का प्रोसेसर है और जब मैं इसमें मॉनिटर करता हूँ अपनी आवाज़ तो इसमें भी कुछ ना कुछ latency आती थी। मतलब साफ है कि प्रोसेसर आपका या तो एक्सिनोस होना चाहिए, सैमसंग के स्मार्टफोन्स के अंदर आपको मिल जाएगा, और क्वालकॉम स्नैपड्रैगन के प्रोसेसर भी अच्छे होते हैं चाहे जितने पुराने हो ऑडियो मॉनिटरिंग के लिए। तो फ्यूचर में आप कभी कोई ऐसा फ़ोन खरीदें जिसको आप यूज़ करने वाले हैं लाइव मॉनिटरिंग के लिए, तो उसमें एटलीस्ट इतना देख लें कि स्नैपड्रैगन का प्रोसेसर है या नहीं। इससे आपकी डेली रिक्वायरमेंट्स जो एक स्मार्टफोन फुलफिल करता है वो तो हो जाएंगे, सारी ज़रूरतें पूरी हो जाएंगी, लेकिन आपकी मॉनिटरिंग भी अच्छी होगी। और अगर आपके साथ latency का इशू आ रहा है तो आप मेरे दोस्त कुछ भी नहीं कर सकते हैं। आप ज़्यादा से ज़्यादा ये कर सकते हैं कि अपने ऑडियो ऐप की सेटिंग में जाके बफर साइज़ को कम कर सकते हैं। ये भी एक लिमिट तक कम होता है, अगर आप हद से ज़्यादा कम कर दें तो आपका स्मार्टफोन हो सकता है उसे हैंडल ना कर पाए और बीच बीच में करकराहट की आवाज़ आ जाए। बफर साइज आप देख लें, बैंड लैब में ये सेटिंग अवेलेबल नहीं है, इसके लिए आपको nTrack या Audio Evolution जैसी एप्लीकेशन इस्तेमाल करनी पड़ेगी। ये दोनों एप्लीकेशंस भले ही पेड हैं, लेकिन फ्री वर्जन में भी आप मॉनिटरिंग कर सकते हैं। फ्री वर्जन में भी सेटिंग में आपको ये ऑप्शन मिल जाएगा और फ्री वर्जन में भी आपको इको और रिवर्ब इफेक्ट मिल जाता है। उम्मीद करता हूँ आप में से ज़्यादातर लोगों के पास nTrack एप्लीकेशन होगी। यहाँ पे अब ये थ्री लाइन्स दिख रही हैं, इस पर टैप करना है और सेटिंग्स यहाँ मिल जाएंगे, इसके, इसके अंदर जाना है और स्क्रॉल करने पे आपको मिल जाएगा बफर साइज़। इसे आपको मिनिमल कर देना जितना आपको लगता है ऑडियो सही आ रही है। उम्मीद है आपको बात समझ में आई होगी। Thank you very much.